गदर फिल्म वास्तव में हिंदुस्तान की तारीख में हमेशा याद रखी जाएगी। पाँच सौ चौबीस दशमलव पिछहत्तर करोड़ रुपए का, इतने बड़े अमाउंट का आप हिंदुस्तान की फिल्मों में टॉप पे ये फिल्म आ गई। आपको बता रहे हैं, वहीं उसके पहले पठान फिल्म का तब से लेके अभी तक का 524 करोड़ तिरपन लाख था और गदर ने 524 करोड़ पिछहत्तर लाख का रिकॉर्ड अड़तालीसवें दिन में तोड़ लिया है। और हिंदुस्तान के लिए देश प्रेम की फिल्म, आज क्या माहौल आ गया है कि ये चीज़ नसीरुद्दीन जो को परेशान करने वाली हो गई।
नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा, स्वागत है आप सभी का HDV News पर। आपको बता दें कि फिल्म Gadar 2 ने इतिहास रच दिया है और इसी के साथ उसने पठान का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। सातवें हफ्ते की कमाई के बाद जो है फिल्म लगातार आगे बढ़ती हुई नजर आ रही है और अब अपनी कमाई के अनुसार बॉलीवुड की सबसे बड़ी फिल्म बन चुकी है। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने, बॉलीवुड की सबसे बड़ी फिल्म बन चुकी है। और अब इस, इसकी कमाई को लेकर, इसके कलेक्शन को लेकर और जिस तरीके से इसने पठान को पछाड़ा है, इस पूरे मामले पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ मौजूद है वरिष्ठ पत्रकार अजय पत्रकार जी। सर, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। तो सर, सबसे पहले हम ये जानना चाहेंगे कि Gadar 2 इस वक्त बॉलीवुड की हिंदी जो फिल्म है सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म बन चुकी है, क्या कहेंगे आप?
अंजलि जी, पहले मैं एक डायलॉग से शुरू करेंगे। एक डायलॉग गदर का है जो इस समय बहुत ज़्यादा, वो एक दिन ये नेशनल डायलॉग होगा, पर मेरे बोलने से क्या होगा, अगर मैंने मुर्दाबाद का नारा भी लगा दिया ना तो मेरे मुल्क की शान कम नहीं होगी। हमारा तिरंगे आसमान में लहरा रहा है, लहराता रहेगा। अगर, अगर हर हिंदुस्तानी ने जिंदाबाद का नारा लगाया तो उसकी आवाज़ की गूंज तुम सबको फाड़ डालेगी, पाकिस्तान को ख़त्म कर देगी। हिंदुस्तान जिंदाबाद। आपको बताना ये नारा सब जगह चल रहा है, इवन पाकिस्तान में भी ये नारा चल रहा है। लास्ट में लोग हिंदुस्तान जिंदाबाद कर रहे हैं, हिंदुस्तान में मिलने की बात कर रहे हैं। इस नारे ने कश्मीर में गुलाम कश्मीर को भारत से मिलने को मजबूर कर दिया। सबसे ज़्यादा ये कराची में चलने लगा है ये, ये डायलॉग। तो आपको बताना है, गदर फिल्म वास्तव में हिंदुस्तान की तारीख में हमेशा याद रखी जाएगी। जिस तरह से रिकॉर्ड तोड़ा है वो अपने आप में रिकॉर्ड है, पाँच सौ चौबीस दशमलव पिछहत्तर करोड़ रुपए का, इतने बड़े अमाउंट का आप हिंदुस्तान की फिल्मों में टॉप पे ये फिल्म आ गई। आपको बता रहे हैं, वहीं उसके पहले पठान फिल्म का तब से लेके अभी तक का 524 करोड़ तिरपन लाख था और गदर ने 524 करोड़ पिछहत्तर लाख का रिकॉर्ड अड़तालीसवें दिन में तोड़ लिया है। और मैं आपको बता रहा हूँ, अभी उसका पचासवां दिन होने जा रहा है। पचासवें दिन पे उसका जो रिकॉर्ड होगा वो आप देखिएगा, निश्चित तौर पे पाँच सौ 28 करोड़ या 530 करोड़ निकल जाएगा, जो वर्ल्ड का माना हुआ खास तौर से साउथ ईस्ट एशिया का सबसे बड़ा रिकॉर्ड हो जाए। इसके अलावा आपको बता दें, इंडिया ग्रॉस जो है ये 50 डे में 620.5 करोड़ के लगभग आ जाएगी। वर्ल्ड वाइड इसका जो है 685 करोड़ पचासवें दिन में हो जाएगा, मतलब कल। और जो, जो और 80 करोड़ रुपए का आपको बताना है बजट पे ये फिल्म बनी थी, इतना अच्छा फ़ायदा होना। और उसमें भी आप समझ लीजिए कि बहुत योजनाबद्ध तरीके से फिल्म का विरोध भी किया गया है। बहुत से बड़े-बड़े हीरो, राजनीतिक पार्टी, कहना नहीं चाहिए, I N D I के गठबंधन ने भी इसका योजनाबद्ध तरीके से यहाँ के तथाकथित साम्यवादी, कम्युनिस्ट और तथाकथित अपने को सेकुलर कहने वाले ने खोल करके विरोध किया। Congress के तमाम नेताओं ने, जनता दल के नेताओं ने, साउथ के नेताओं ने खुल करके विरोध किया। नसीरुद्दीन शाह ने ऐसी गंदी टिप्पणी की है इसमें कि पूछिए नहीं। नसीरुद्दीन शाह ने कहा गदर 2 जैसी फिल्मों की सफलता से परेशान करने वाली है, मतलब किसी फिल्म की अगर सफलता मिल रही तो परेशान करने वाली है। और आपको इस फिल्म में सबसे बड़ी बता दें, हिंदुस्तान का ये देशभक्ति दिखाई गई है और उनको परेशान करने वाली है। हिंदुस्तान का जलवा हुआ है और हिंदुस्तान के लिए देश प्रेम की फिल्म। आज क्या माहौल आ गया है कि ये चीज़ नसीरुद्दीन जो को परेशान करने वाली हो गई। दूसरी बात आपको बताना है, इस स्टोरी ने हिंदुस्तान में नहीं पाकिस्तान में यहाँ के डायलॉग चल रहे हैं। पाकिस्तान में, पूरे पाकिस्तान में आपको बताना है, एक डायलॉग बोला जा रहा है और वहाँ आंदोलन चल रहा है। अगर यहाँ के लोगों को दोबारा मौका मिला, मतलब, मतलब पाकिस्तान के लोग कह रहे हैं इस डायलॉग को दौरान, अगर यहाँ के लोगों को दोबारा मौका मिले ना तो पाक हिंदुस्तान बसने का, तो आधे से ज़्यादा पाकिस्तान खाली हो जाएगा। कश्मीर में आज भी अनवरत धरना चल रहा गुलाम कश्मीर में। और इसके बाद है कटोरा लेके घूमोगे भीख भी नहीं मिलेगी। आज पाकिस्तान की पोजीशन है, वहाँ जब आटे के लिए लाइन लगती, मारामारी होती है, तो लोग कहते हैं कि वास्तव में जो डायलॉग है, कटोरा लेके भी, भी घूमोगे भीख भी नहीं मिलेगी। आज पाकिस्तान की इतनी बुरी हालत, इसलिए इस फिल्म को देखना चाहिए, इसको प्रमोट करना चाहिए। किसी ने बनाई हो, किसी ने, उससे मतलब नहीं है। मेन चीज़ ये है कि इस फिल्म को, इसलिए इस फिल्म में देश में वो पाकिस्तान का सबसे ज़्यादा किसी फिल्म से विचलित हुआ और वहाँ की आवाम का की मोहब्बत मिली अगर किसी फिल्म को तो इस फिल्म को। और आपको बता दें, वहाँ की तमाम महिलाएं sunny deol के लिए कहती हैं, उसमें एक जगह है कि मैं पाकिस्तान का दामाद हूँ, तो वहाँ की महिलाएं कहती हैं नहीं तुम हो, तुम अगर धर्मेंद्र भी चाहें तो यहाँ के दामाद बन सकते हैं। ये पोजीशन है, आप समझ लीजिए। ये वहाँ पे sunny deol को वहाँ की महिलाएं दामाद कहती हैं, वहाँ के लोग दामाद कहने लगे, धर्मेंद्र को भी दामाद कहने लगे, चूँकि उनके बाप हैं धर्मेंद्र।
तो सर, एक जो 2022 का साल था ये बॉलीवुड के लिए काफ़ी ख़राब एक साल रहा है। इस दौरान कई सारी फिल्में आई जो कि पिट गई, लाल सिंह चड्ढा हो, लाइगर हो, दोबारा हो, कई सारी फिल्में आई, बड़े स्टार्स की फिल्म आई जो पिट गई। इसके बाद 2023 की शुरुआत हुई, एक फिल्म आई पठान, उसने अच्छा कलेक्शन किया और उसके बाद दूसरी फिल्म आई है ये गदर 2, जो भी आप कहिए कि पठान को भी सरपास कर रही है। तो कहीं ना कहीं क्या 2023 जो है बॉलीवुड फिल्मों के लिए भी एक अच्छा साल रहने वाला है?
देखिए, आपको बताना बहुत अफसोस की बात है कि पूरे वर्ल्ड में film industry, cultural industry corona में बिल्कुल ख़त्म हो गई थी, बंद नहीं ख़त्म हो गई थी। आपको बताना एक्टरों की और फिल्म जगत के लोगों की पोजीशन भिखारियों जैसी हो गई थी। वो खुद कहने लगे थे कि आज के हम सबसे बड़े बैगर, ये फिल्म के बड़े-बड़े लोग कहने लगे थे। एकाएक आप समझ लीजिए वरदान के रूप में ये फिल्में आ गई, चला दिया फिल्म इंडस्ट्री को, और आज फिल्म इंडस्ट्रियाँ मूव हो गई। अभी भी कई कंट्रियों में फिल्म इंडस्ट्री मूव नहीं हो पाई है। आप समझ लीजिए हॉलीवुड आज भी करा रहा है, सिलिकॉन वैली में आज भी वो, अ, कर, आज भी आप समझ लीजिए सिलिकॉन वैली में इतना अनएम्प्लॉयमेंट हो गया। अगर फिल्मों में अगर कमजोरी आती, पैसे का सोर्सेस फिल्म में भी है, क्योंकि फिल्म के पास अथाह पैसा था किसी ज़माने में, अब फिल्मों के पास पैसा नहीं। ऐसे उसमें इतनी प्रॉफिट की फिल्में आना ये देश के लिए बहुत अच्छी बात है। दूसरी आपको बताना है, देश हित के लिए फिल्में, तमाम कंट्रियाँ, इजराइल वगैरह तमाम कंट्रियाँ, अमेरिका और रशिया अपनी कंट्री को बहुत बड़ा अमाउंट इस बात का देते हैं कि ये फिल्म जो है हमारी देशभक्ति की अगर पुट है, और अपनी टोटल देशभक्ति में नहीं, गदर वन में जो लोग थे वही इसमें भी लिए गए हैं। sunny deol उसमें भी था, sunny deol इसमें भी है, हीरोइन जो उसमें थी वो इसमें भी। ये भी सबसे अच्छी बात है। मैं आपको बता रहा हूँ, नोट कर लीजिए, गदर एक गदर दो नहीं, गदर आप देखिएगा तीन चार पाँच आएंगी, जब तक आप जिंदा रहेंगे तब तक गदर आती रहेंगी। और गदर आपको बता रहे हैं ये सांस्कृतिक गदर हो गई और इसने बहुत को, मगर आपको बता रहा ऑस्कर फिल्म में इसको अवार्ड मिलेगा, आप ये नोट कर लीजिए, नोट कर लीजिए। मगर अफसोस की बात है अभी तक ऑस्कर, ऑस्कर फिल्म में जो बैकिंग इंडिया से होती थी वो उन फिल्मों को होती थी, पूछिए नहीं। पर अब जो है इसको निश्चित तौर पे गदर को सेकंड को मिलेगी। और यही एक वजह है कि पूरा पाकिस्तान का आवाम कहने लगा sunny deol मेरा दामाद है, और धर्मेंद्र को भी कहने लगे दामाद। ये एक भारत के लिए खुशी की बात है, लोगों के मोहब्बत के रिश्ते के अब फसाने चलेंगे। देखिए, फिल्मों में अभी तक पोजीशन थी कि माफिया लोग छाए हुए थे और अरब की कंट्रियां पाकिस्तान में बैठा दाऊद खुलेआम फिल्मों में वो करता था और तमाम हीरो तमाम फिल्म जगत की हस्तियों ने बताया था कि दाऊद जैसे फिल्म फाइनेंस में करते हैं। इन सब का बाहर हुए, ये सब लोग आउट हुए। आज फिल्म देसी, उसमें इंडियंस कलाकार, इंडियन पैसा और इंडियंस मुनाफा उठा रहे हैं और फिल्मों में ऐसी फिल्म का वो सफल होना gadar 2 का बहुत बड़ी बात है। जबकि फिल्मों में अलग एक बैकिंग हो गई थी, टाकीज और टिकटों का वो पूरा पूरा एक सिस्टम था। उस सिस्टम को जो राष्ट्रविरोधी सिस्टम टूट जाना और गदर का चलना, ये देश हित की बात है और राष्ट्रीय एकता की देश के लिए मातृभूमि की असली सेवा है। गदर जैसी फिल्मों का आना और सक्सेस होना लोगों को देखना चाहिए, क्योंकि देशभक्ति का वो है।
तो ऐसे में आपने अजय पत्रकार जी को सुना, उन्होंने स्पष्ट तौर पर जो है gadar 2 की सक्सेस को लेकर बताया है कि किस तरीके से gadar 2 जो है बॉलीवुड की बहुत बड़ी जो है सबसे बड़ी जो है फिल्म बन चुकी है और पठान को भी उसने पछाड़ दिया है। तो ऐसे में आपने चर्चा पूरी सुनी है, अब इस पर आपकी भी जो राय हो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें जरूर साझा करिएगा। धन्यवाद।